SAMARTH CLASSES में सभी का स्वागत है। आज हम लोग देख रहे हैं गुणनखंड से संबंधित प्रश्न। गुणनखंडों की संख्या ज्ञात करने दिया जाता है। तो गुणनखंड किसे कहते हैं? गुणनखंड कहते हैं जो किसी दी गई संख्या को पूरा पूरा विभाजित कर दे, माने पूरा पूरा भाग लग जाए तो उस वो हो जाता है उसका गुणनखंड। जैसे यहाँ दस है तो दस जो है एक से, दो से, पाँच से और दस से विभाजित हो जाती है। एक से, दो से, पाँच से और दस, यानी इसके कुल कितने गुणनखंड हुए? तो चार गुणनखंड हुए। उसी तरह हम लोगों को निकालना है 240 के कुल गुणनखंडों की संख्या। 240 तो बड़ा अंक के गुणनखंडों की संख्या निकालने में काफ़ी टाइम लग जाएगा अगर उस तरह निकाला जाए तो। इसलिए कैसे निकालना है इसको देखते हैं। तो सबसे पहले हम लोग 240 को तोड़ेंगे, ठीक है। कैसे तोड़ते हैं? factor की तरह करेंगे इसको। दो से जा रहा है, ऐसे दो से कट गया, फिर दो से जा रहा है, फिर दो से जा रहा है, फिर दो से चला गया, ठीक है। अब दो से नहीं जाएगा, कितना से जाएगा? तीन से, ठीक है। फाइव आ गया। अब इसके गुणनखंड और नहीं होंगे, पाँच के बाद छोटा हो गया, ये अभाज्य हो गया। तो अब हम लोग इसका लिख देंगे, क्या आया है? तो दो कितने आए हैं? तो एक, दो, तीन, चार, तो दो का पावर चार लिख दिए। तीन आया है एक तो तीन लिख दिए, और पाँच आया है एक तो पाँच लिख दिए। ये हो गए इसके गुणनखंड। लेकिन हमको गुणनखंडों की संख्या ज्ञात करने कहा गया है कि कितने गुणनखंड हैं, कुल गुणनखंडों की संख्या। तो संख्या कैसे निकालेंगे इसी को सीखना है। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं दो कितने बार आया है, तो दो आया है चार बार। तो जब हम लोग गुणनखंडों की संख्या ज्ञात करेंगे तो एक अधिक लिखना है, यानी चार आया तो चार और एक लिख दिए पाँच, गुना तीन एक आया है तो इसको लिख देंगे एक और एक हो गया दो, पाँच एक आया है तो एक बढ़ा के लिख देंगे इसको भी दो, कितना हो गया पाँच दूना दस, दस दूना बीस। इस तरह दो सौ चालीस के कुल कितने गुणनखंड हो गए? तो दो सौ चालीस के कुल बीस गुणनखंड हो गए, ठीक है। इस तरह नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब है पाँच सौ के कुल गुणनखंडों की संख्या ज्ञात करें। पाँच सौ के कितने गुणनखंड होंगे? तो उसी तरह हम लोग करेंगे, पाँच सौ का फैक्टराइज कर देंगे, तोड़ देंगे इसको, तो टू फिफ्टी यानी दो से देने से आधा हो जाता है, याद रखिएगा। फिर दो से दिए तो हो गया एक सौ पच्चीस हो गया। अब दो से नहीं जाएगा, पाँच से जाएगा, पच्चीस हो गया। फिर पाँच से जाएगा, पाँच पच्चे पच्चीस, यानी हो गया हमारा दो का पावर दो और पाँच का पावर तीन, ऐसा हो गया।
तब गुणनखंडों की संख्या कैसे ज्ञात करेंगे? ना दो आया दो बार तो जितना आएगा उससे एक बढ़ा करके लिखना है, मैंने दो आया तो तीन लिखना है तो तीन लिख देंगे। गुना पाँच आया है तीन बार तो चार लिख देंगे, तो तीन गुना चार हो गया बारह, यानी पाँच सौ के कुल कितने गुणनखंड हैं तो बारह। बहुत ही आसान है। इस प्रकार एक और क्वेश्चन है तीन सौ साठ के कुल गुणनखंडों की संख्या। तो बहुत आसान है, हम लोग जैसे बनाए, हम लोग तीन सौ साठ का क्या करेंगे, फैक्टराइज कर देंगे। दो एक कम दो, दो अट्ठे सोलह, जीरो, दो नम अठारह, जीरो, फोर्टी फाइव, तीन से पंद्रह, तीन पचे पंद्रह। तो क्या देख रहे हैं हम लोग, हम लोग देख रहे हैं दो आया एक दो तीन एक दो तीन, तीन दो आया तो दो का पावर तीन लिख दिए। तीन कितना आया, तीन आया दो तो दो लिख दिए, और एक आया है पाँच तो पाँच लिख दिए। अब गुणनखंडों की संख्या जैसे हम बताएं वैसे करना है। दो आया है तीन बार तो इसको लिख देंगे चार, एक ज़्यादा लिखना है। तीन आया है दो बार तो इसको लिख देंगे तीन, और पाँच आया है एक बार तो इसको लिख देंगे दो, तो चार तिया बारह, बारह दूनी चौबीस। इस तरह हम लोग गुणनखंडों की संख्या आसानी से ज्ञात कर सकते हैं। अब है 180 के सभी गुणनखंडों के योग ज्ञात करने। देखिए क्वेश्चन थोड़ा सा चेंज हो गया है। अब गुणनखंडों की संख्या नहीं ज्ञात करनी है, गुणनखंडों का योग ज्ञात करना है। क्या करेंगे हम लोग, तो उसी तरह बनाना है। सबसे पहले फैक्टराइज तो करना ही होगा। सबसे पहले इसको तोड़ देंगे, नब्बे पैंतालीस, नब्बे पैंतालीस, इसके बाद पंद्रह, इसके बाद पाँच, यानी हमारा आ गया दो दो बार, तीन भी दो बार और पाँच आया है एक बार। अब देखना है कि हम लोग योग कैसे ज्ञात करते हैं। तो यहाँ आया है दो जो का स्क्वायर आया, मतलब दो बार, तो इसको कैसे लिखना है सो देखिए ध्यान से। दो का स्क्वायर को इसको हम लोग लिखेंगे इस तरह, दो का पावर जीरो जोड़ दो का पावर एक जोड़ दो का पावर दो, वहाँ तक चलना है जहाँ तक आया है। गुना तीन का पावर दो है, इसको कैसे लिखेंगे, तीन का पावर दो उसी तरह, तो तीन का पावर जीरो जोड़ तीन का पावर एक जोड़ तीन का पावर दो। इसके बाद आया है पाँच का पावर एक, इसको कैसे लिखेंगे, तो पाँच का पावर जीरो जोड़ पाँच का पावर एक, पावर है। अब ये सब का मान निकालेंगे, तो दो का पावर जीरो होता है एक, दो का पावर एक होता है दो, दो का स्क्वायर होता है चार, ये इतना आ गया। यहाँ कितना आ रहा, तीन का पावर जीरो एक हो गया, तीन का पावर जीरो हो गया एक, तीन का पावर एक हो गया तीन और तीन का स्क्वायर हो गया नाइन, और तीसरा है पाँच का पावर जीरो हो गया एक और पाँच का पावर एक हो गया पाँच। अब जोड़ दीजिए पहले, चार दो छः और एक सात, नौ और तीन बारह और एक तेरह और पाँच और एक छः। अब गुना कर देना इसको, तो सात गुना तेरह छक अठहत्तर, तेरह छक अठहत्तर हो गया। अब इसको गुना सती अठी छप्पन के छः हाथ में पाँच, सती सती उन सती अठी छप्पन के छः हाथ में पाँच, सती सती उनचास और पाँच चौवन, यानी एक सौ अस्सी के सभी गुणनखंडों का योग कितना हो गया, पाँच सौ छियालीस। अब प्रश्न है चौबीस के सभी गुणनखंडों का योग ज्ञात करें। चौबीस के सभी गुणनखंडों का योग ज्ञात करें, तो हम लोग चौबीस का factor करेंगे। दो एक कम दो, दो दूनी चार, दो छक बारह, दो तिया छः हो गया, यानी दो आया तीन बार और तीन आया है एक बार, ऐसे लिख दिए। अब इसका योग ज्ञात करना है, गुणनखंडों की संख्या नहीं, इस बार योग, तो दो का पावर तीन है, इसको कैसे लिखेंगे, तो दो का पावर जीरो जोड़ दो का पावर एक जोड़ दो का पावर दो जोड़ दो का पावर तीन, ऐसे लिखना होगा। माने जहाँ तक आया है वहाँ तक जाना है। तीन का पावर एक को कैसे लिखेंगे, तीन का पावर एक को लिखेंगे तीन का पावर जीरो जोड़ तीन का पावर एक, लिख दिए। अब देखते हैं क्या मान होता है। दो का पावर जीरो होता है एक, दो का पावर एक होता है दो, दो का स्क्वायर होता है चार और दो का पावर तीन होता है आठ, ऐसे कर दिए। फिर गुना तीन का पावर जीरो कितना होता है, तो तीन का पावर जीरो होता है एक, और तीन का पावर एक कितना होता है, तो तीन का पावर एक होता है तीन। अब हम लोग जोड़ते हैं, आठ चार बारह, आठ और चार बारह और दो चौदह और एक पंद्रह गुना तीन और एक चार, पंद्रह गुना चार, पंद्रह गुना चार हो गया साठ, यानी चौबीस के सभी गुणनखंडों का योग कितना होगा, तो साठ होगा। इस तरह हम लोग आसानी से गुणनखंडों की संख्या ज्ञात कर सकते हैं और गुणनखंडों का योग भी ज्ञात कर सकते हैं।